बॉलिवुड फिल्म मेकर करण जोहर ने हाल ही में अपने अतीत को लेकर बड़ा खुलासा किया है। एक साक्षातकार के दौरान उन्होंने अपने संगर्षों के बारे में बात की। इसके साथ ही अपने एक बड़े राज्य से परदा उठाते हुए उन्होंने कहा कि कैसे उन्होंने लंबे समय तक एक लड़की से प्यार का नाटक करना पड़ा। और यह एक ऐसा शब्द था जिसने सचमुच मुझे अंधेरे में धकेल दिया था। करन ने यह भी खुलासा किया कि शाहरुक खान ही एक मात्र ऐसे शक्स थे जिन्होंने उन्हें कभी बुरा महसूस नहीं होने दिया। बता दें कि रौकी और रानी की प्रेम कहानी के साथ करन लगभग साथ साल बाद निर्देशक की कुरसी पर लोटे हैं। फिल्म में रणवीर सिंह, आलिया भट, धर्मेंद्र, शबाना आजमी और जया बच्चन जैसे कलाकार हैं। फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर दर्शकों से काफी अच्छी प्रतिक्रिया मिली थी। इसके अलावा एक फिल्म मेकर के रूप में करन के पास धर्मा प्रोडक्शन्स के बैनर तले कई फिल्मे हैं। इनमें सिध्धार्त मलोत्रा और राशिक खन्ना स्टार एक्शन थ्रिलर योद्धा, मिस्टर एंड मिसेज माही और मेरे महबूब, मेरे सनम हैं। अगर आपने यहां तक देख लिया है, तो कृपया वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।